दोस्तों, अगर आपको कोई त्रिभुजाकार या कोई वर्गाकार फुटबॉल दे दिया जाए तो क्या आप फुटबॉल खेल पाएंगे? नहीं ना। क्यों नहीं दोस्तों? क्योंकि हम सबको ये पता है कि फुटबॉल का जो पार्टिकुलर फंक्शंस है वो पूरी पूरी उसके स्ट्रक्चर पे डिपेंड करती है। यानी कि हम लोग फुटबॉल तभी खेल सकते हैं जब उसकी स्ट्रक्चर स्फेरिकल हो, गोलाकार हो। तो ठीक इसी प्रकार कुछ हमारी जो पॉलिटिकल सोसाइटीज़ होती है, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो कहीं ना कहीं अपने फंक्शंस को डिफाइन करते हैं। यानी कहने का मतलब कि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस के जैसे स्ट्रक्चर होंगे उसी के अनुसार कहीं ना कहीं उसकी फंक्शंस भी होती है, ऐसा Gabriel almond साहब का कहना है। नमस्कार दोस्तों, पॉलिटिकल साइंस विथ आशीष में आपका स्वागत है। आज हम सब एक नए वीडियो के माध्यम से comparative political analysis में structural functional apprach यानी कि संरचनात्मक पर्याकात्मक उपागम को समझने की कोशिश करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। बट इस सबसे पहले ये बताना आवश्यक है कि structural functional apprach का सबसे पहले यूज अगर किया जाए किया जाने की बात किया जाए तो ये सबसे पहले पॉलिटिकल साइंस में नहीं होकर बल्कि एंथ्रोपोलॉजी और सोशियोलॉजी जैसे सब्जेक्ट्स में हुआ था। इसके बाद कहा जाए तो पॉलिटिकल साइंस में इसका यूज सबसे पहले नाइनटीन सेवेंटीज़ में Gabriel almond एवं पॉवेल के द्वारा किया गया था दोस्तों। और उन्होंने कहा it is it is necessary to understand not only political institutions that is a structure but also their functions. मतलब उन्होंने कहा कि यह बहुत आवश्यक है कि सिर्फ हम लोग पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस के बारे में ना पढ़ें, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस के स्ट्रक्चर्स को ना जानें, बल्कि उसके फंक्शंस को भी जानना अति आवश्यक है। इसके बाद वो डिफाइन करते हैं what is the meaning of a structure. उन्होंने कहा it refers to the observable activities which make up the observable system and consist of some patterns. मतलब वो सारे ऑब्जर्वेबल एक्टिविटीज़ जो किसी सिस्टम्स को बनाते हैं और वो सिस्टम जो है किसी खास पैटर्न को ही फॉलो करती है जिसका कोई खास स्ट्रक्चर होता है। जैसे अगर हम बात करें एग्जाम्पल के तौर पे तो पॉलिटिकल, इकोनॉमी, सोसाइटी और कल्चर, ये सारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं इनके अपने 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 कुछ ना कुछ पार्टिकुलर पैटर्न होते हैं, पार्टिकुलर फंक्शंस होते हैं। अब इसके बाद उसके फंक्शंस को समझना आवश्यक है। तो फंक्शंस कहने का क्या मतलब है? The action that are performed to maintain the system. मतलब वो सारे काम जो किसी भी सिस्टम को मेंटेन करने के लिए, किसी भी सिस्टम को चलाने के लिए किए जाते हैं, उस पार्टिकुलर इंस्टीट्यूशंस के द्वारा उसे फंक्शंस कहा जा सकता है। जैसे मॉडर्न टाइम्स में हम लोग देखें तो लेजिस्लेचर जो एक स्ट्रक्चर है, जो एक पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस है, उसका क्या काम है? मेकिंग रूल। साथ ही में जो एग्जीक्यूटिव है यानी कि कार्यपालिका है, उसका क्या काम है? इम्प्लीमेंटिंग लॉज। तो इस तरह से पॉलिटिकल, comparative political analysis में Gabriel almond एवं पॉवेल साहब ने कुछ इस तरह से डिफाइन किया। उसके बाद आगे डिटेल से देखते हैं। उन्होंने कहा Structural functionalism is a tool of investigation, मतलब ये जो स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म है एक टूल है इन्वेस्टिगेशन का, which perform the task of, जो टास्क परफॉर्म करता है explaining what political structure perform what basic functions of the political system, यानी कि हमारी कौन सी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन किस तरह की फंक्शंस को करती है, इस तरह की बातें को जानना बहुत आवश्यक है और इसे उन्होंने स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म के माध्यम से डिस्क्राइब किया, इसे बताया। इसमें कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो structural functionalism analysis revolves around the two key concept, structure and second is functions. मतलब structural functional approach में Gabriel almond साहब ने ठीक दो ही चीज़ों के बात की। पहला किसी भी इंस्टीट्यूशन के बारे में यानी उसके स्ट्रक्चर्स के बारे में और उस पार्टिकुलर स्ट्रक्चर के फंक्शंस के बारे में उन्होंने डिफाइन किया। इसे कुछ एक फ्लो डायग्राम से देखा जाए तो इनिशियली पॉलिटिकल सिस्टम को Gabriel almond साहब ने दो भागों में बांटा, ठीक उसी प्रकार जैसे ईस्टन साहब ने बांटा था, लेकिन इनका थोड़ा सा अलग है, थोड़ा अपग्रेडेड है। क्योंकि हम लोग जानते हैं ईस्टन के द्वारा पहले प्रतिपादित किया गया था उनका इनपुट आउटपुट मॉडल, और उसके बाद जब उसका प्रैग्मेटिक मतलब वो व्यवहारिक नहीं हुआ तो उसके बाद फिर Gabriel almond साहब ने अपना सिस्टम structural functional approach दिया था। तो इन्होंने कहा कि पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो टू पार्ट्स में डिवाइड होता है, पहला इनपुट, दूसरा आउटपुट। इनपुट मतलब किसी भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस को चलने के लिए आखिर कौन-कौन सी चीज़ें आवश्यकता है, जैसे उसमें हम लोग देखेंगे political socialization, interest articulation, interest aggregation और पॉलिटिकल कम्युनिकेशन जैसे इनपुट्स को Gabriel almond साहब ने बताया है। साथ ही में हम लोग देखेंगे इसमें आउटपुट में बताया है वो लोग कि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन से, पॉलिटिकल सिस्टम से रूल मेकिंग जैसा काम हो सकता है, इससे रूल एप्लीकेशन जैसा काम हो सकता है, और थर्ड इससे रूल एडजस्टिकेशन के जैसे काम हो सकता है। तो चलिए इसे डिटेल से देखते हैं। सबसे पहले समझते हैं पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन कहने का मतलब है किसी भी समाज का राजनीतिकीकरण। समाज का राजनीतिकीकरण मतलब समाज में जो राजनीतिक मूल्य है, राजनीतिक विश्वास है एवं राजनीतिक एटीट्यूड है, उसका समावेशन होना, यानी कि समाज के लोग अपने राजनीति के प्रति, राजनीतिक विचारधारा के प्रति, राजनीतिक अधिकार एवं कर्तव्य के प्रति वे सचेत हों। तो ये सचेत होने की जो प्रक्रिया है वो दो तरीके से हो सकती है। एक या तो ये बहुत धीरे धीरे हो, एक या तो ये बहुत तेज़ी से हो। तो it is a slow process of learning and includes institutions like family, society, universities and media. मतलब ये स्लो प्रोसेस कहाँ हो सकती है दोस्तों, जहाँ पर हमारा जो है पॉलिटिकल सोशलाइजेशन इनडायरेक्ट वे में हो, जैसे कोई ऐसा फैमिली जिसका पॉलिटिकल लीडर्स के साथ, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट के साथ दूर दूर से कोई लेना देना नहीं हो, तो उनमें कहीं ना कहीं ये सोशलाइजेशन बहुत देरी से होगी, स्लो होगी। लेकिन वैसे फैमिलीज़ में जहाँ के लोग पहले से पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में इंडल्ज हैं, वो पहले से पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो वो दूसरों को देखकर तुरंत ही सीख जाएँगे। तो यही बताते हैं Gabriel Almond, it may be direct political family जिसके हो and indirect by observing others. इसके बाद जो वो नेक्स्ट बताते हैं वह है interest articulation. Interest articulation means it is a political process where demands are made and transmitted to political system. मतलब हम लोग जानते हैं, चूँकि हम लोग सोसाइटी में रहते हैं, सोसाइटी में हर तबके के लोग रहते हैं, अमीर गरीब, डिफरेंट कास्ट, डिफरेंट रिलीजन, हर किसी की जो है डिमांड होती है वो अलग-अलग होती है। तो सरकार जो पॉलिटिकल सिस्टम्स है वो कैसे हर किसी के मांगों को एकत्रित कर सके, इस बारे में भी एक स्ट्रक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। क्योंकि जब तक कोई भी सिस्टम उस इंटरेस्ट को आर्टिकुलेट नहीं करेगी तब तक पॉलिसी का फॉर्मेशन हो ही नहीं सकता। तो ही वो बताते हैं कि ये स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है और इसका फंक्शंस भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें क्या होता है, interest from political groups, interest from political non political groups, जो गैर राजनीतिक समाज है, गैर राजनीतिक जो ग्रुप है, उससे उनका इंटरेस्ट पूछना, उनसे उनका मांग पूछना, मांग जानना और फिर उसे पॉलिटिकल सिस्टम में लाकर उसे रूल, लॉ, गाइडलाइंस ये सब बनाना। नेक्स्ट है इंटरेस्ट एग्रीगेशन। अब वो लोग जब इंटरेस्ट सभी का जान गए तो अब उस इंटरेस्ट को एग्रीगेट कर एक कानून का रूप में बनाना, जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं इस इंटरेस्ट एग्रीगेशन जैसे स्ट्रक्चर का हमारे देश में क्या नाम है, जैसे लोकसभा, राज्यसभा, जो पार्लियामेंट है उसे हम लोग बोल सकते हैं। तो the process where demands are processed and refined into policies, मतलब हमारे देश के जो संसद है वहाँ पर जैसे किसी भी बिल को कानून बनाया जाता तो उसी तरह से ये बोलते हैं the process where demands are processed and refined into policies. तो ये क्या होता है, यहाँ से आगे बढ़कर वो कंक्रीट पॉलिसीज में वो सारे डिमांड बनते हैं। इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वन एक बात बताया है, Gabriel almond साहब ने बोले हैं कि कि-, किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम को सफल होने के लिए, उसे सक्सेस होने के लिए political communication between non political groups and political groups ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जब तक एक दूसरे का इंटरेस्ट, एक दूसरे की बात लोग नहीं समझेंगे तब तक किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम, अ, सफल नहीं हो सकता, वो कभी भी सफल नहीं हो सकता, ऐसा Gabriel almond साहब का कहना है। तो ये बताते हैं the process where political and non political groups interact with each, with each other through media and pressure groups. मतलब मीडिया और प्रेशर ग्रुप्स के माध्यम से हम लोग नॉन पॉलिटिकल ग्रुप्स और पॉलिटिकल ग्रुप्स यानी गवर्नमेंट के साथ आपस में बात विचार करने का जो साधन है, चाहे वो प्रेशर ग्रुप्स हो, चाहे वो इंटरेस्ट ग्रुप हो या चाहे मीडिया हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब हम लोग इनके इनपुट भाग को दे, देख लिए। अब ये, ये सारे political socialisation, interest articulation, interest aggregation, political communication जैसे इनपुट से हमारा आउटपुट क्या निकला उस बारे में भी समझना बहुत आवश्यक है। जैसे यहाँ पे उन्होंने बताया पहला कि rule making. Rule making means what? It is a process of law making It is a process of law making which is done by the legislature, यानी कि एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे हम लोग लेजिस्लेचर यानी व्यवस्था पालिका की मदद से हम लोग किसी भी कानून को बनाते हैं। ये बहुत सारे इंस्टीट्यूशन से हो सकता है, बहुत सारे स्ट्रक्चर से हो सकता है, जैसे सेंट्रल लेजिस्लेचर, अगर हमारा कंट्री फेडरल फेडरलिज्म है यानी कि संघवाद है जहाँ पे केंद्र शासन और राज्य शासन भी हो, तो केंद्र के द्वारा भी, केंद्र व्यवस्था पालिका के द्वारा भी नियम कानून बनाए जा सकते हैं, राज्य व्यवस्था पालिका के द्वारा भी मतलब स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा भी बना सकते हैं, और साथ ही में ब्यूरोक्रेट्स मतलब जो नौकरशाह होते हैं, लोक प्रशासन में लोग अधिकारी होते हैं, वे भी कभी-कभी रूल बनाते हैं, ऐसा Gabriel almond साहब का कहना है। इसके बाद जो नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट वन, रूल एप्लीकेशन। अब रूल तो बन गया लेजिस्लेचर के माध्यम से, लेकिन अब उसे लागू करेगा कौन, इस बारे में उनको उनका कहना है it is a process of implementation of law that is executive. मतलब हमारा आउटपुट में पॉलिटिकल प्रोसेसेस का, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर का एक बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है, जो किसी भी रूल को एग्जीक्यूट करना, किसी भी रूल को लागू करना। जैसे अगर हम, हम लोग यूएसए की बात करें तो यूएसए में it is performed by the president, ठीक है दोस्तों। लेकिन अगर इंडिया में बात करें तो इंडिया में it is performed by the council of ministers, cabinet and chairman of chairman of cabinet. आप चेयरमैन ऑफ कैबिनेट कौन होते हैं, उसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर करके बताएँ, ये मैं आपके पास छोड़ रहा हूँ। इसके बाद जो तीसरा आउटपुट वो बताए हैं रूल एडजुडिकेशन, यानी कि justice यानी कोर्ट की बात वो करते हैं। अब रूल तो बन गए लेजिस्लेचर के माध्यम से, रूल एग्जीक्यूट भी हो गए एग्जीक्यूटिव के माध्यम से, लेकिन रूल में अगर कुछ गड़बड़ी हो, रूल किसी के फंडामेंटल राइट्स को हनन करे या कुछ और विवाद हो तो उसमें कौन निर्णय ले, उसके लिए वो बताते हैं it is a process of interpreting of law which is done by the courts. मतलब किसी भी लॉ की व्याख्या करना, किसी भी लॉ को, किसी भी कानून को इंटरप्रेट करने का अधिकार किसके पास होता है, तो वो कोर्ट के पास होता है। तो वो बताते हैं कोर्ट है power to interpret the laws in accordance with the provision of constitution. जैसे भी लॉ प्रोविजन किए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, उसका विस्तृत वर्णन, विस्तृत व्याख्या कोर्ट कर सकता है। Court has limit the function of legislature and execute. तो मतलब ये कहते हैं वो कि कोर्ट जो है वो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के फंक्शंस को लिमिट भी कर सकते हैं। साथ ही में अब हम लोग उनके तीन आउटपुट को समझें, एक या तो रूल मेकिंग मतलब कानून बनाने का काम, दूसरा एग्जीक्यूटिव का काम, तीसरा इंटरप्रेट करने का काम यानी कोर्ट का काम। अब हम लोग समझते हैं मेरिट्स ऑफ almond's मॉडल, यानी कि कौन-कौन से मेरिट्स हैं। तो सबसे पहले अगर देखा जाए तो structural functionalism provide universal framework for understanding different political system. मतलब स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म के माध्यम से हम लोग डिफरेंट पॉलिटिकल सिस्टम्स को एक आसानी से बहुत ईजी वे में समझने में मदद आती है। ये चूँकि हम लोग इनपुट और आउटपुट इनके द्वारा जो सिस्टम दिए गए हैं, system functional structure functional approach, वो काफ़ी आसानी से समझ में आती है पूरी पॉलिटिकल प्रोसेसेस को समझने के लिए। नेक्स्ट है, it provide a standard set of variable that can be use different forms of government, different forms of political system, whether it is traditional और मॉडल मॉडर्न। यानी कि Gabriel almond साहब ने जो स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म की जो बात कही वो चाहे हमारा ट्रेडिशनल गवर्नमेंट हो या मॉडर्न गवर्नमेंट हो, ट्रेडिशनल टाइप का या मॉडर्न टाइप का, या यूनिटरी हो यानी एकात्मक शासन व्यवस्था हो या संघात्मक हो, फेडरलिज्म हो, हर तरह की गवर्नमेंट में ये सारी बातें पूरी तरह से अच्छे से लागू होती है। मतलब उनके मेरिट्स को हमने देखा। अब उनके कुछ खामियों को भी देखते हैं, मतलब उनके इस स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म के क्या-क्या कमियां हैं। फर्स्ट बार उनके क्रिटिक्स में ये कहा जाता है, it is said that structure functionalism is an static model unable to explain changes in the system. जी हाँ दोस्तों, चूँकि हम लोग जानते हैं कि हर देश में समय अच्छा समय खराब भी होता है, लेकिन Gabriel almond साहब ने हमेशा समय को एक रूप में मानकर चला है जब पॉलिटिकल सिस्टम पूरी तरह से स्टेबलाइज हो। लेकिन वॉर के केस में, कॉन्फ्लिक्ट के केस में और ऐसे उल्टे सीधे सिचुएशन में हमारे पॉलिटिकल सिस्टम का क्या फंक्शंस होगा, कौन सा स्ट्रक्चर का क्या फंक्शन चेंज हो जाएगा, इस बारे में आलमंड साहब ने कुछ भी नहीं कहा है। Next, structure functionalism has been charge to status quo because it focus mainly on equilibrium. ठीक वही बात कि स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म जो है वो पूरी पूरी स्टेटस को यानी जैसे के तैसे, जैसे गवर्नमेंट है उसी बारे में उसी तरह से हमेशा बनाने की बात कही है। चूँकि हम लोगों को पता है कि क्रांति जो है वो समय समय पर जगह जगह पर होती रहती है और क्रांति जो है वो पूरी पॉलिटिकल सिस्टम को बदल कर रख देती है, तो इस बारे में Gabriel almond साहब पूरी तरह से मौन है। तो उम्मीद है दोस्तों कि Gabriel almond साहब का जो स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म की भावना है, की जो बात है, यानी कि डिफरेंट स्ट्रक्चर्स अपने कौन-कौन से डिफरेंट फंक्शंस को करती है, कैसे उनके स्ट्रक्चर में चेंज होने से उनके फंक्शंस में चेंज हो, हो सकती है और आ, हमारे पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस के जो भी स्ट्रक्चर है उनके मुताबिक उनको अपना काम करना चाहिए, ऐसा Gabriel almond साहब ने कहा। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये सारी बातें बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर सारी बातें अच्छे से समझ में आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।